हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है CPU-Z कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 10 के अंदर, वो देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको CPU-Z type करके इंटर कर देना है। इंटर करते ही आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा CPU-Z का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही CPU-Z का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउज़र के यूआरएल में आके पेस्ट कीजिएगा और इंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ आपको दिखेगा दो ऑप्शन, एक क्लासिक वर्जन है, एक कस्टमाइज वर्जन है। कस्टमाइज वर्जन प्रोफेशनल आदमी के लिए, और ये यदि आपको ज़्यादा प्रोफेशनली नॉलेज नहीं है तो ये नॉर्मल के लिए। आज मैं आपको क्लासिक वर्जन नॉर्मल के लिए बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए नॉर्मल वर्जन के लिए इसमें क्या है, विंडो के लिए है, तो विंडो के लिए आप यहाँ से सेटअप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको दिखेगा 32 64 बिट के लिए और जिप फाइल भी है। चलिए मैं डायरेक्ट सेटअप इंस्टॉल करता हूँ, या तो आप जिप भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं ई एक्स ई डायरेक्ट सेटअप के लिए ये सेटअप इंग्लिश पे क्लिक करूँगा, ठीक है। तो इस पर क्लिक करते हैं, ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद आपको क्या करना है, डाउनलोड नाउ पे क्लिक करना है। डाउनलोड नाउ पे क्लिक करते हैं, ये एक अलग से विंडो ओपन हो जाएगा। ये आपको पूछेगा कहाँ पे सेव करना है, तो आप पाथ सेलेक्ट कर लीजिए जहाँ भी सेव करना चाहते हैं ई और सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आपको क्या करना है, ये देख रहे हैं मेरे केस में डेस्कटॉप पे डाउनलोड किया हूँ। सेव होने के बाद आपको इस ई के ऊपर राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टी के ऊपर जाना है, इसको टिक करना है अनब्लॉक का और अप्लाई करना है, ओके कर देना है, ठीक है। अब ई डाउनलोड हो गया। आप क्या करेंगे, इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए भी सिंपल तरीका है, इसके ऊपर राइट क्लिक कीजिए, या तो ओपन कर सकते हैं, या तो रन एडमिनिस्टर कर सकते हैं, या तो ई के ऊपर डबल क्लिक करके भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। करने के बाद आपको क्या है, ये विंडो आ जाएगा। ये विंडो आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे टिक करना है, फर्स्ट ऑप्शन एक्सेप्ट करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करना है और इंस्टॉल पे क्लिक करना है, ठीक है। करते हैं, ये इंस्टॉल हो जाएगा। ये टिक मार्क हटा दीजिए या रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी देख रहे हैं इंस्टॉल हो चुका है, डेस्कटॉप पे शॉर्टकट आइकन आ चुका है। अब इसको ओपन करेंगे, रन करेंगे। रन करने के लिए इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करते हैं, ये CPU-Z का सॉफ्टवेयर ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये देख रहे हैं ओपन हो चुका है। अब इसके थ्रू आप सारा इन्फॉर्मेशन पता कर सकते हैं, आपका CPU कौन सा है, मदरबोर्ड कौन सा है, मेमोरी का क्या है, कैसे मेमोरी कितना है, ग्राफिक्स का कितना है, यानी सारे डिटेल यहाँ से आप पता कर सकते हैं। देख रहे हैं CPU-Z के लिए आपको कित कौन सा CPU है, कैसे मेमोरी कितना है, सॉकेट नंबर क्या है, ठीक है, कैसे कितना है, मदरबोर्ड कौन सा है, मदरबोर्ड का चिपसेट कौन सा है, ब्रिज कौन सा है, और बायोस कौन सा ब्रांड का है, कौन सा वर्जन है बायोस का, इसी तरह आप मेमोरी में कौन सा मेमोरी है, ठीक है, यानी रैम कौन सा है, डी डी आर थ्री है, फोर है, फाइव है, क्या है। इसी तरह आप इसके अंदर सॉकेट आप चेक कर सकते हैं, एक एक सॉकेट यहाँ से सेलेक्ट करके आप चेक कर सकते हैं। ग्राफिक कार्ड चेक कर सकते हैं, कौन सा ग्राफिक कार्ड मॉडल नंबर है, उसका कैसे मेमोरी कितना है, ठीक है। इसी तरह बेंच चेक कर सकते हैं। इस तरह से आप इसमें बहुत सारा चीज़ है। आज आज मैं यहीं आपको CPU-Z को डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना और बेसिक चीज़ बताया हूँ। नेक्स्ट ट्यूटोरियल में डिटेल इसके बारे में बताऊंगा कैसे क्या होता है, ठीक है। और फिर भी आपको कोई दिक्कत हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.